नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Dr. Tathed's Homeopathy में फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। मैं डॉक्टर नेहा और आज का हमारा टॉपिक जो है वो है सिर दर्द। जी हाँ दोस्तों, बाहर ग्रीष्म ऋतु चल रहा है, बहुत ही ज़्यादा टेम्परेचर जो है अभी 40 डिग्री तक पहुँच चुका है और ऐसे दिनों में ये सिर दर्द एक बहुत ही आम समस्या है। दुनिया जहाँ में शायद ही कोई होगा कि जिसने सिर दर्द कभी महसूस नहीं किया होगा। ये एक बहुत ही कॉमन सी बात है जो सबने कभी ना कभी तो एक्सपीरियंस ज़रूर की होगी। लेकिन इस वीडियो में मैं एक बात सबसे पहले बताना चाहती हूँ कि कभी-कभार होने वाला, कभी किसी चीज़ से ट्रिगर होने वाला हेडेक ये एक आम चीज़ होती है, ये अपने आप ठीक भी हो जाती है। लेकिन अगर आपको बार-बार सिर दर्द की समस्या होती है, कोई भी अगर ट्रिगरिंग फैक्टर आपको आपके सामने आता है और आपको सिर दर्द की परेशानी बार-बार होती है, तो आपको सिर दर्द का इलाज करवाना चाहिए, क्योंकि वो सिर्फ एक लक्षण नहीं रह जाता है, वो किसी बीमारी का कारण हो सकता है। सिर दर्द अपने आप में ये कोई बीमारी नहीं है, ये सिर्फ लक्षण है। ये आपको बताना चाहता है कि कोई बीमारी है जिसे आपको ठीक करने की ज़रूरत है। तो आइए चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि सिर दर्द हेडेक के कितने प्रकार होते हैं, इसके कारण क्या-क्या होते हैं, जीएनएम क्या कहता है, कुछ घरेलू नुस्खे और इसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट कि homeopathy इसमें आपकी कैसे मदद कर सी-, कर सकती है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इसके प्रकार से। वैसे देखा जाए तो इसके बहुत सारे प्रकार होते हैं, हेडेक के बहुत सारे प्रकार होते हैं, इसलिए इनको दो भागों में मेनली डिवाइड किया है। एक होता है प्राइमरी और दूसरा होता है सेकेंडरी। तो प्राइमरी मतलब क्या, तो हमारे मस्तिष्क में जो दर्द संवेदनशील जो भाग होते हैं उसमें अगर बहुत ही अति संवेदनशील, अति क्रियाशील या अति शिथिल कुछ संकेत अगर उसको मिलते हैं तो उसकी वजह से जो दर्द चालू होता है उसको सिर दर्द कहते हैं। अब इसमें भी प्रकार होते हैं, जिसका सबसे पहला प्रकार हम देखेंगे टेंशन हेडेक। अब इसके तो नाम में ही पता चल जाता है, जब भी टेंशन ये आता है इसकी वजह से जो दर्द चालू होता है उसे टेंशन हेडेक होता है। अब ये टेंशन जो होता है वो भावनिक भी हो सकता है या शारीरिक भी हो सकता है। जैसे कोई इमोशनल फैक्टर ट्रिगर हुआ, बहुत ज़्यादा तेज़ गुस्सा आया, रोना आया, इसकी वजह से जब हेडेक होता है इसे बोलते हैं emotional factor. And tension factor मतलब जैसे कोई, अ, टीएमजी प्रॉब्लम है, कोई टूथ का प्रॉब्लम है, आपको कुछ कान, कान का, घस, गले का, नाक की कुछ तकलीफ हो रही है, दांत में कुछ तकलीफ हो रही है, इसकी वजह से वहाँ की मसल्स में कुछ टेंशन आ जाता है और फिर जो सिर दर्द चालू होता है उसे टेंशन हेडेक होता है। इसमें तेज़ रोशनी, आवाज़, हलचल से पेशेंट को, मरीज़ को बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। तीन मिनट से लेकर तीन घंटे तक इसका दर्द जो है वो बना रहता है। जब ये दर्द बढ़ता रहता है, जिसकी फ्रीक्वेंसी जब बढ़ती रहती है, तो ये क्रॉनिक टेंशन हेडेक का रूप ले लेता है। और जब बहुत ज़्यादा दर्द होता है तो इसमें पेशेंट को बहुत ही एकदम दोनों तरफ स्क्रू जैसे किसी ने, अ, अपने सर के, अ, बाजू में अपने, अ, डाला हो, ऐसा पेन होने लगता है। इतना सीवियर पेन होता है, होने लगता है जो बाद में पेशेंट बर्दाश्त नहीं कर सकता है और फिर उन्हें दवाइयों की मदद लेनी पड़ती है। इसका दूसरा प्रकार है माइग्रेन हेडेक दुनिया भर के जितने भी हमें पेशेंट दिखते हैं उसमें मैक्सिमम ये माइग्रेन के पेशेंट दिखते हैं। बहुत सारे लोग माइग्रेन को गलती से एसिडिटी भी बोलते हैं, बोलते हैं हमें एसिडिटी हो रही है। एक्चुअली उनको बोलना होता है उनको हेडेक हो रहा है। तो जब छाती में जलन होती है और सिर में दर्द होने लगता है तो उन्हें वो एसिडिटी कहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है, उसे माइग्रेन कहते हैं। अब माइग्रेन जो होता है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है विथ ऑरा और एक होता है विदाउट ऑरा। अब ऑरा का मतलब कि वास्तव में दर्द शुरू होने से पहले ही पेशेंट को दर्द हमें शुरू होने वाला है, इसका जब आभास होने लगता है तो उसे कहते हैं ऑरा। तीसरा प्रकार है हाइपनिक हेडेक, जिसमें सिर में आपको रात के समय में किसी एक ही वक्त पे रोज़ हेडेक होता है, इसलिए इसे क्लॉक हेडेक भी कहा जाता है। ये कैफीन की मात्रा ज़्यादा लेने पर या शारीरिक या मानसिक तौर पर कुछ ज़्यादा ही एक्सर्शन होने के बाद ये हेडेक हो सकता है। चौथा प्रकार है क्लस्टर हेडेक। क्लस्टर हेडेक भी एक तंत्रिका संबंधी विकार है, जिसमें सर के किसी भी एक तरफ आंखों के आसपास ये दर्द, बहुत ही तेज़ दर्द जो है वो उसकी शुरुआत होती है, जिसके साथ साथ आंखों से पानी आना, नाक का बंद होना या जो जिस भाग में पेन हो रहा है उसमें सूजन आना, ये बहुत ही कॉमन ये दिखा देखा जाता है। आइए जानते हैं इसके कारणों के बारे में। तो अगर आप बहुत ज़्यादा तेज़ धूप में जाते हैं, रोशनी में जाते हैं, बहुत ज़्यादा ठंड में जाते हैं, बहुत ज़्यादा तेज़ रोशनी में जाते हैं, बहुत ज़्यादा आवाज़ की जगह जाते हैं तो हेडेक होना आम बात है। अगर सर्दी बुखार ज़ुकाम होता है तो हेडेक होना आम बात होती है। अब हमेशा ही अगर किसी रॉन्ग पोस्चर में बैठते आए हुए, एक ही पोस्चर में बहुत ज़्यादा देर तक आपको बैठने की आदत है तो उसमें भी आपको ये हेडेक की परेशानी हो सकती है। स्ट्रेस एंड टेंशन एक मेन फैक्टर है, अगर वो उससे आप डील कर रहे हो तो हेडेक होना बहुत ही आम समस्या आपके लिए, हमेशा की समस्या आपके लिए हो सकती है। किसी तरीके का इन्फेक्शन अगर आपको हो चुका है तो उसके बाद पोस्ट इन्फेक्शन भी आपको हेडेक जो है वो बना रह सकता है। उसके बाद आपको अगर कान, नाक और गले से संबंधित कोई बीमारी है तो उसके बाद आपको हेडेक जो है वो बना रह सकता है। आपके शरीर में अगर हार्मोन का असंतुलन है तो भी ये परेशानी जो है वो आपको परेशान कर सकती है। जैसे कि कुछ बीमारियाँ जैसे कि ब्लड प्रेशर हो गया, कुछ नर्व से संबंधित बीमारियाँ हो गया या न्यूरैल्जियाज हो गया, इसकी वजह से भी आपको ये परेशानी जो है हेडेक की बनी रह सकती है। ये जो सेकेंडरी इन्फेक्शन, सेकेंडरी हेडेक की हमने जो बात की थी, अगर इस तरीके के कुछ डिजीज़ आपको होते हैं तो उसमें जब आप इसका इलाज करवाते हैं तो हेडेक अपने आप ही ठीक हो जाता है। अब German new homeopathy, German new medicine करके एक अनुसंधान हुआ है, जिसके तहत, इस स्टडी के तहत बताया गया है कि कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, उसकी वजह से भी आपको सिर दर्द की परेशानी जो है वो वहाँ से चालू हो सकती है या हो सकती है। पहला कॉन्फ्लिक्ट है पावरलेस कॉन्फ्लिक्ट। इसमें होता है कोई इंसान किसी चीज़ के लिए कुछ बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लेता है, मेहनत करता है, लेकिन वो चीज़ उसके लिए मिलती नहीं है और इसी जो प्रोसेस होती है, ये जो टाइम जाता है, उसकी वजह से उसे इतना टेंशन आता है कि उसे हेडेक की तकलीफ जो है वहाँ से शुरू हो जाती है। दूसरा एक होता है फ्रंटल फियर हेडेक, जैसे कि कोई किसी को अचानक से किसी बीमारी का पता चलना, अचानक से कोई घटना उसके साथ होना, जिसकी वजह से जो शॉक बैठता है और उस शॉक के बाद उसको वो हेडेक की जो परेशानी है वो हमेशा के लिए चालू हो जाती है। तो ऐसे ही कुछ फैक्टर्स हैं जहाँ से ये हेडेक की समस्याएं शुरू हो सकती है और काफ़ी लोगों में ये देखा जाता है, ऐसे कारण हमें मिलते हैं। अब आते हैं इसका homeopathy के, homeopathy पार्ट की तरफ। Homeopathy में आपको इसमें कैसे राहत मिल सकती है, कैसे आपको मदद कर सकती है? तो homeopathy एक holistic साइंस है। इस साइंस में तज्ञ डॉक्टर जो होते हैं वो आपकी पूरी केस की, आपकी पूरी हिस्ट्री लेते हैं, जिसे केस रिसीविंग कहा जाता है, जिसमें आपकी समस्या कैसे चालू हुई, कैसे प्रोग्रेस हुआ, आपकी फैमिली में ऐसी किसी को कुछ बीमारियां हैं क्या, आपको पास्ट में ऐसी कुछ बीमारियां हो गई है क्या, आपको कोई स्ट्रेस या टेंशन है क्या, और आपके स्वभाव के बहुत ही छोटे-छोटे पहलुओं को बहुत ही ध्यान से तज्ञ डॉक्टर जो है वो नोट करते हैं और उसके बाद इस पूरी जानकारी का वो स्टडी करते हैं और एक सिमिलिमम मेडिसिन आपके लिए वो चुनाव करते हैं और उसके बाद वो मेडिसिन जो होती है वो आपको विशिष्ट मात्राओं में दी जाती है। जैसे जैसे आप ये दवाइयाँ लेते हो, धीरे धीरे ये migraines की, माइग्रेन या किसी भी तरीके की सिर दर्द की फ्रीक्वेंसी जो होती है वो कम होते जाती है और तीव्रता भी धीरे धीरे कम होती जाती है। जब, जब ये कोर्स चल रहा होता है, इसमें भी कभी-कभी एक्यूट अटैक्स जो है, भारी सिर दर्द का अटैक आ सकता है, उसे भी अगर आप homeopathy से ही मैनेज करते हैं तो आने वाला हर अटैक की जो तीव्रता होगी वो हमेशा ही कम होते होते ही जाएगी और एक कुछ दिनों के बाद सिर्फ सिर दर्द ही नहीं तो आंतरिक रूप से भी पेशेंट को बहुत अच्छा महसूस होने लगता है, फ्री महसूस होने लगता है, बहुत उत्साही महसूस होने लगता है, काम करने की एक अलग ही ऊर्जा उनमें नज़र आती है। अगर एंजाइटी और डिप्रेशन के तहत तरह तरह अगर पेशेंट गया हुआ है तो इसमें भी उस वजह से अगर उसको headache हो रहा है तो उसमें भी पेशेंट को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलता है। Homeopathy दवाइयाँ कभी भी अपने मन से ना लीजिए, क्योंकि तज्ञ डॉक्टर आपका पूरी तरीके से पूरी पहलुओं का अभ्यास करके आपको ये मेडिसिन देते हैं। इसलिए सिर्फ सिम्टमेटिकली बेस पे अगर आप मेडिसिन लेते हो तो आपको थोड़ी देर के लिए राहत मिल जाएगी, लेकिन आपको अगर पूर्ण रूप से इससे बाहर आना है तो तज्ञ डॉक्टरों से ही ये दवाइयाँ जो है आपको लेनी चाहिए। जो हमने सेकेंडरी headaches की बात की थी, उसमें जो भी डिजीज़ इसका headache का कॉज बन रहा है, उस कॉज को जब हम काम करते हैं, उसको अगर हम ठीक करते हैं तो headache अपने आप ही ठीक हो जाता है। वीडियो ख़त्म करने से पहले जानते हैं कुछ टिप्स के बारे में जिससे आप ये परेशानी से बच सकते हैं। जैसे कि अपने आप को हमेशा हाइड्रेटेड रखें, भरपूर पानी पिए, जिसमें आप जूस, नारियल पानी इनका सेवन भी कर सकते हैं। जो भी स्ट्रेस एंड टेंशन फैक्टर आपको लगते हैं कि जिसका कारण, जिसकी वजह से आपको headache होता है, तो उनसे बचने के उपाय करें। बहुत ही ज़्यादा तेज़ धूप या तेज़ ठंड में ना जाए, अगर ज़्यादा पड़, जाना पड़ता है तो उसके प्रिकॉशंस लें, गॉगल्स यूज़ करें, सन कोट यूज़ करें, जिसकी वजह से आप डायरेक्टली जो सनलाइट आपके ऊपर आएगा उससे बच पाएंगे। उसके बाद आप एक संतुलित आहार लेना है। आपके आहार में vitamin, vitamin and minerals, specially magnesium, iron, B complex ऐसे कंटेंट होने वाले फूड को अपने आहार में शामिल करें। बहुत हमें आपकी पूरी लाइफस्टाइल में आप योगा या प्राणायाम को अपने आहार का, अपनी जीवन शैली का एक भाग बनाइए। उसके बाद अब बहुत ज़्यादा जब headache होता है तो ठंडी पट्टी, मतलब बहुत ज़्यादा ठंडे पानी में एक पट्टी को रख के उसको आप आपके सिर में रख सकते हैं, जिससे आपको दर्द में जो है वो थोड़ी राहत मिल सकती है। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो अपने दोस्त और परिवार के साथ ज़रूर साझा कीजिए और वीडियो को हमारे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.